नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। अगर आप भी HP PGT Hindi या फिर स्कूल लेक्चरर न्यू की तैयारियां कर रहे हैं तो ये वाला लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित होने वाला है, क्योंकि इस लेक्चर में हमने आदिकाल से संबंधित 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को रखा है और ये प्रश्न आपको न सिर्फ 25 प्रश्न दिखेंगे बल्कि इन 25 प्रश्नों से हमने लगभग इतने या इससे ज़्यादा प्रश्नों को बनाने की और भी ज़्यादा कोशिश की है। तो बहुत ही मज़ा आने वाला है आपको इस वीडियो को देख के, और अगर आप सच में ही तैयारियां कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। अगर आप बिल्कुल कंटिन्यूसली हमारी क्लासेस के साथ डेली जुड़ना चाहते हैं तो टीचमिंट में हमारी क्लासेस लगातार होती हैं शाम 9 बजे से 10 बजे तक। लेकिन हमारा जो नया बैच शुरू होने वाला है उसमें भी हम आपको एनरोल कर देंगे। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए WhatsApp number के ऊपर आप हमें व्हाट्सएप के साथ सीधे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमारे साथ आप हमारी लाइव क्लासेस लेने के लिए जुड़ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की, और सबसे पहले हम जानेंगे कि कौन सा पहला प्रश्न आपके लिए हमने रखा है। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर हमारी स्क्रीन में दिख रहा है, देखिए, कवि रत्नमाला के रचयिता कौन है। तो पहला प्रश्न है कवि रत्नमाला, एक रचना आपको दिख रही है। इस जो रचना है ये आप देखेंगे हिंदी साहित्य के इतिहास को लिखने के लिए कुछ एक आधार भूमि रही है या कुछ एक आधार स्रोत रहे हैं, तो उन्हीं आधार स्रोतों में से एक रचना है आपकी कवि रत्नमाला। तो कवि रत्नमाला एक तरीके का ये कवि वृत्त संग्रह है जिसमें लगभग कितने कवियों को इसमें शामिल किया गया है। इसमें लगभग जो आपके एक हज़ार सॉरी एक सौ आठ कवियों को इसमें शामिल किया गया है जो आपके राजस्थान के कवि रहे हैं। राजस्थानी के 108 कवियों को इसमें शामिल किया गया है कवि रत्नमाला में। तो ये तो बात होगी कि कवि रत्नमाला है क्या चीज़। तो ये है आपका एक साहित्य इतिहास लेखन के लिए जो आधार स्रोत माना जाता है इसको, जिसमें कवियों का परिचय एंड उनके कुछ एक और चीज़ें आपको मिलेंगी जो राजस्थानी के कवि रहे हैं। ठीक है, ये चीज़ पहली है। अब आते हैं कि इसके रचयिता कौन रहे हैं। तो सरदार कवि हैं, तुलसी हैं, देवी प्रसाद मुंशिफ हैं या फिर महेश दत्त शुक्ल हैं। महेश दत्त शुक्ल तो आप सब लोग जानते ही हैं, इनका नाम आपने पढ़ा होगा। अक्सर हिंदी साहित्य इतिहास में आप इसको पढ़ते रहते हैं कि कुछ एक विद्वान इसको मानते हैं कि ये पहला इन्होंने हिंदी भाषा में पहला जो इतिहास ग्रंथ लिखा था, लेकिन उसको अधिकतर विद्वान ये मानते हैं कि वो पहला इतिहास ग्रंथ नहीं है बल्कि एक कविवृत्त संग्रह ही वो माना जाता है। तो काव्य संग्रह के नाम से इन्होंने लिखा है, देखिए वो कविवृत्त संग्रह ही उसको कहा गया है। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर जो सरदार कवि हैं, सरदार कवि की एक रचना रही जिसका नाम है श्रृंगार, आपका श्रृंगार संग्रह। ठीक है, तो सरदार कवि की रचना का नाम रहेगा श्रृंगार संग्रह। इसमें इन्होंने लगभग कितने कवियों को स्थान दिया है। 125 कवियों की कविताओं के संकलन के साथ साथ उन्होंने उनके काव्य के अंगों के ऊपर भी बात की है श्रृंगार संग्रह में। तो श्रृंगार संग्रह भी ठीक उसी तरीके की रचना है जिस तरीके की कवि रत्नमाला है, मतलब साहित्य इतिहास लेखन के लिए आधारभूत सामग्री के तौर पर इसको हम देखते हैं। जिस तरीके से चौरासी वैष्णवन की वार्ता और जो दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता नामक रचनाएं भी हम हिंदी साहित्य इतिहास के आधार स्रोत उनको मानते हैं कि उसके आधार पर बाद में कवियों के परिचय वहाँ से मिलते हैं, दूसरी चीज़ें वहाँ से मिलती हैं। तो ये चीज़ आपको दिखेंगी इन हर एक रचनाओं में। तो एक चीज़ तो आपके लिए निश्चित हो गई कि सारी की सारी रचनाएं क्या हैं, कवि वृत्त संग्रह हैं एंड ये आधार स्रोत माने गए साहित्य इतिहास को लिखने के लिए। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो सरदार कवि की रचना है श्रृंगार संग्रह, और जिसमें कितने कवि इन्होंने रखे हैं, इन्होंने रखे हैं 125 कवि, ठीक है। जिसमें इसके अलावा इन्होंने और दूसरी चीज़ क्या की कि इन्होंने आपका जो काव्य के अंगों के भी इन्होंने उल्लेख इसमें किया है। तो तुलसी अगला नाम है, देखिए ये तुलसीदास नहीं है, सिंपली तुलसी इनका नाम है। इनकी रचना का नाम था कविमाला। तो कविमाला में इन्होंने सिर्फ और सिर्फ चौहत्तर कवियों को की रचनाओं को ही इन्होंने स्थान दिया है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आपके पास जो विकल्प बच जाता है आपको ये है देवी प्रसाद मुंशिफ। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा देवी प्रसाद मुंशिफ, जिन्होंने कवि रत्नमाला की रचना की थी। बाकी इसमें क्या क्या चीज़ें हैं वो मैंने आपको पहले ही बता दी कि इसमें 108 इन्होंने कवियों का कवियों को शामिल किया है उनकी रचनाओं को। तो ये था पहला प्रश्न। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। चारों विकल्पों में विकल्पों को मैंने आपको अच्छे तरीके से बता दिया कि क्या क्या चीज़ें इनमें हैं। चारों के चारों ग्रंथ हैं आपके साहित्य इतिहास लेखन के लिए आधार स्रोत माने गए हैं, ठीक है। तो देवी प्रसाद मुंशिफ की कवि रत्नमाला, महेश दत्त शुक्ल का भाषा काव्य संग्रह, तुलसी का कविमाला एंड जो आपका सरदार कवि रही इनका रहा श्रृंगार संग्रह। तो ये था पहला प्रश्न। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर जो दूसरा प्रश्न है देखिए ये है, लिखा गया है कि किस प्रकार की पद्धति में साहित्य इतिहासकार तटस्थ होकर तथ्यों का संकलन करता है। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न था ये, कोई ज़्यादा मुश्किल प्रश्न नहीं है। I hope आप सब लोग इसका आंसर जान गए होंगे कि तथ्य की बात जहाँ पर भी आए कि तथ्यों को तटस्थ होकर संकलित किया जाता है तो वो पद्धति हम सब लोग जानते हैं, वैज्ञानिक पद्धति उसको कहा जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। हिंदी साहित्य इतिहास लेखन की जो पद्धतियां हैं, अक्सर पद्धतियों से भी प्रश्न पूछा जाता है। जिस तरीके से हमारा पहला प्रश्न रहा वहाँ से भी प्रश्न बनता है। देखना साहित्य इतिहास लेखन की पद्धतियों के अलावा जो आपका साहित्य इतिहास लेखन के लिए जो आधार स्रोत रहे, आपने देखा होगा दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, चौरासी वैष्णवन की वार्ता वाले ग्रंथ जो है अक्सर पूछे जाते हैं। नाभादास का जो भक्तमाल है उसको पूछा जाता है, तो वहाँ से भी कवियों का परिचय हमें देखने को मिलता है। ठीक वैसे ही आप देखेंगे यहाँ पर कि जो आपका साहित्य इतिहास लेखन की जो पद्धति रही है वहाँ से भी प्रश्न आता है। तो वैज्ञानिक पद्धति में आपको प्रश्न से ही पता चल रहा है कि इसमें क्या करता है साहित्य इतिहासकार, तटस्थ रहता है और तथ्यों को संकलित करता है। लेकिन साहित्य इतिहास या यूं कहें साहित्य जो है सिर्फ और सिर्फ तथ्यों का संकलन मात्र नहीं रहा रहता है, और ना ही साहित्य में बिल्कुल आप ये कह सकते हैं कि उसमें एज इट इज़ वैसी की वैसी सटीक चीज़ें आप रहेंगे, उसमें काल्पनिकता रहेगी, उसमें भाव जो भावात्मकता रहेगी। इन सब चीज़ों को कौन सी ऐसी पद्धति है जो पूरा करती है, वो है विधेयवादी पद्धति। तो सबसे श्रेष्ठ पद्धति अगर आपको पूछा जाए तो उसका आंसर हो जाएगा विधेयवादी पद्धति। इसको भी आपने ध्यान में रखना है। विधेयवादी पद्धति के जन्मदाता रहे तेन, जबकि हिंदी में रहे इसके जो जन्मदाता माने जाते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल को। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये वाला पूछा जाता है देखना। और कालक्रम अनुसार जो पद्धति अपनाई, इसको किसने अपनाया? इसको अपनाया गया था जो जॉर्ज ग्रियर्सन के द्वारा। ठीक है, ये प्रश्न भी आपके लिए बनता है, तो इसको भी आप ध्यान रखें कि कालक्रमानुक्रमिक पद्धति किसने अपनाई, ग्रियर्सन ने पहले पहल, लेकिन इसको व्यवस्थित किसने किया? व्यवस्थित किया मिश्र बंधुओं ने। ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है कि कालानुक्रमिक पद्धति को व्यवस्थित तरीके से प्रतिष्ठित किसने किया है, तो यहाँ पर हो जाएगा मिश्र बंधु। ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। आलोचनात्मक पद्धति आप सब लोग जानते हैं कि ये किसने रखी, आलोचनात्मक पद्धति को अपनाया जो आपके डॉक्टर राम कुमार वर्मा हुए हैं, उन्होंने हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास लिखा था इसी पद्धति के अनुरूप। ठीक है, तो इसमें रचनाओं का ये विशद विश्लेषण करते नजर आते हैं आलोचनात्मक पद्धति में, समीक्षात्मक जिसको हम कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, वैज्ञानिक पद्धति। बाकी पद्धतियों में क्या-क्या चीजें आती हैं, आई होप आप लोगों को ये चीज भी क्लियर हो गई होगी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। तीसरा प्रश्न हमारा आज का है, हिंदी को अंग्रेजों द्वारा आविष्कृत भाषा किसने कहा है? हिंदी को अंग्रेजों द्वारा आविष्कृत भाषा, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना, ये भी इसको भी पूछा जाता है। और इसका जो राइट आंसर है देखिए ये है जॉर्ज ग्रियर्सन। जॉर्ज ग्रियर्सन बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है हिंदी साहित्य इतिहास में, और इनकी रचना आती है the linguistic survey of Hindustan, है ना, the linguistic survey of Hindustan या इंडिया, आप कुछ भी इसमें कह सकते हैं। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है इसका जो दूसरा हिंदी रूपांतरण है भाषा सर्वेक्षण, ये भी आप ध्यान रखें। ठीक है, भाषा सर्वेक्षण इसी रचना का शीर्षक रहा। एंड साथ ही साथ यहाँ पर इन्होंने बहुत सारी स्थापनाएं दी हिंदी के संदर्भ में और हिंदी के कवियों के संदर्भ में। इस संदर्भ में जो जॉर्ज ग्रियर्सन है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण नाम है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है। इनका जो इतिहास ग्रंथ का, का नाम क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि इन्होंने इस पहला जो साहित्य इतिहास ग्रंथ लिखा था जो कालानुक्रमिक पद्धति के अनुसार इन्होंने लिखा उसका नाम क्या है, ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। पीशेल आप सब लोग जानते हैं, पीशेल भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण कवि रहे हैं, खासकर आप कवि नहीं, इनको आप इतिहासकार या यूँ कहें कि एक चिंतक के तौर पर आप इनको देखेंगे पीशेल को, जिनको हम अपभ्रंश का पाणिनि भी कहते हैं। खासकर अपभ्रंश साहित्य के अंतर्गत पीशेल और याकोबी दोनों का नाम आता है। याकोबी जो एक संपादक के तौर पर बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इनको भी पूछा जाता है, ये भी आपने ध्यान रखना है। भविष्य कहा जैसी महत्वपूर्ण रचना का इन्होंने संपादन किया है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। साथ ही साथ जो आपकी सुनीति कुमार चटर्जी रहे हैं, इन्होंने भाषा से संबंधित कुछ चीज़ें कही हैं, इन्होंने भी खासकर हमारी देवनागरी लिपि के संदर्भ में, तो कौन कौन सी चीज़ें हैं ये भी आपको थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ के जाना है। तो ये था हिंदी को अंग्रेज़ों द्वारा आविष्कृत भाषा किसने कहा, जॉर्ज ग्रियर्सन। बाकी पीशेल और याकोबी एंड सुनीति कुमार चटर्जी भी महत्वपूर्ण है, इनके बारे में थोड़ी बहुत चीज़ें अगर आपको मिलती हैं तो उनको भी पढ़ लीजिए, क्योंकि आदिकाल में ये कभी ये राइटर भी अपना महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर चौथा प्रश्न रखा गया है, देखिए यहाँ पर लिखा गया है सही अनुक्रम क्या है। और इस तरीके के प्रश्न आपको PGT HINDI में डेफिनेटली पूछे जाते हैं। पाँच से सात क्वेश्चन आपको ऐसे दिख जाएंगे जो कालानुक्रमिक पद इसमें या कालक्रम के अनुसार लगाने को आपको पूछे जाते हैं, है ना। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी, चाहे वो रचना हो, चाहे फिर आपके कवियों के जीवन परिचय हो, चाहे फिर किसी काल विशेष का नाम दिया गया हो, है ना, तो उनको भी क्रमानुसार आपको लगाने के लिए पूछा जा सकता है। और कभी कभार आप देखते हैं कि आधुनिक कालीन जो प्रवृत्तियां रही हैं, है ना, जैसे आप देखेंगे भारतेंदु युग की प्रवृत्ति सबसे पहले अब समस्या पूर्ति आती है, समस्या पूर्ति के बाद जो दूसरी इतिवृत्तात्मकता आती है, इसी तरीके से व्यक्तिकता आती है, इसी तरीके से जो आपकी मनोवैज्ञानिकता आती है, इनको भी आपको क्रमानुसार लगाने को पूछा जा सकता है। तो आपको प्रश्न हर तरीके से याद रखना है, खासकर कालक्रम अनुसार वाले जो प्रश्न आते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा है हिंदी साहित्य का मौखिक इतिहास। देखिए हिंदी साहित्य का जो मौखिक इतिहास था ये लगभग लिखा गया है 2004 में। तो इसका जो सही समय क्या है 2004, नीलाभ इसके रचनाकार रहे हैं। हिंदी साहित्य का सरल इतिहास ये हम सब लोग जानते हैं 1985 में लिखा गया था ये, और विश्वनाथ त्रिपाठी के द्वारा इस साहित्य इतिहास ग्रंथ की रचना हुई है। ठीक है, हिंदी साहित्य का सरल इतिहास। इसके अलावा हिंदी साहित्य का जो आधा इतिहास है ये सुमन राजे के द्वारा लिखा गया था 2003 में। तो यहाँ से आप सीधा इसका मिलान कर सकते हैं कि सबसे पहले कौन आएगी, बाद में कौन आएगी और सबसे लास्ट में कौन आएगी। तो सबसे पहले यहाँ पर हिंदी साहित्य का सरल इतिहास आ जाएगी, दूसरे नंबर पर यहाँ पर हिंदी साहित्य का आधा इतिहास जो सुमन राजे वाला है वो आ जाएगा, और तीसरे नंबर पर हिंदी साहित्य का जो मौखिक इतिहास है इसको आपने कर लेना है। तो इस आधार पर आपका जो राइट हो जाएगा विकल्प नंबर डी आंसर सही हो जाएगा। तो ऐसे प्रश्नों को आपने ध्यान में रखना है, कैसे कैसे पूछे जाएंगे वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर देखिए, आदिकाल को विचारों के मंथन का काल किसने कहा है। तो देखिए आदिकाल नामकरण की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण नाम है और सबसे ज़्यादा विवादास्पद अगर कोई काल माना जाता है तो आपको ये भी याद रखना है, ये प्रश्न भी पूछा जाता है, तो ये आदिकाल ही रहा है। आदिकाल से रिलेटेड प्रश्न नामकरण से बनता ही बनता है, चाहे परीक्षा आपकी यूजीसी नेट लेवल की भी क्यों ना हो, वहां से भी कभी कभार आपको ऐसा प्रश्न दिख जाते हैं।
तो यहाँ पर पूछा गया है देखिए विचारों के मंथन का काल, तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है अपने जो हिंदी साहित्य की आदिकाल इनकी एक कृति रही है, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है इनकी हिंदी साहित्य का आदिकाल, जो इन्होंने 1952 में लिखी थी। उसके प्रथम व्याख्यान के प्रथम पृष्ठ संख्या में ही इन्होंने ये चीज़ कही है कि आपका जो काल है ये आदिकाल है, कि यह काल भारतीय विचारों के मंथन का काल है, इसलिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, है ना। ये इनका संपूर्ण कथन है। इसके अलावा हजारी प्रसाद द्विवेदी का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कथन ये भी है, जहां पर ये कहते हैं इसी ग्रंथ के पहले पेज में ही लगभग दूसरी या तीसरी लाइन में ही इन्होंने ये चीज़ कही है कि यह काल नाना दृष्टियों से अत्यंत महत्वपूर्ण है, शायद ही भारतवर्ष के इतिहास में इतने विरोधी और व्याघातों का युग कभी आया होगा। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखना है कि अत्यंत विरोधी और व्याघातों का काल किसने कहा है आदिकाल को, ये भी हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ही कहा है। इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। तो इस तरीके के कथनों को ध्यान में रख के जाना है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, शुक्ल ने इसको क्या नाम दिया, वीरगाथा काल नाम दिया है, ठीक है। तो यहाँ से भी आपको ध्यान में रखना है। हालांकि आदिकाल इन्होंने कहा, लेकिन इसने वीरगाथा काल नाम को ज़्यादा तवज्जो दी है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। तो ये था विश्वनाथ त्रिपाठी और पीशेल। हालांकि नामकरण की दृष्टि से इतना ज़्यादा इन्होंने कोई महत्वपूर्ण चीज़ नहीं कही है। शुक्ल और हजारी प्रसाद द्विवेदी से संबंधित प्रश्न यहाँ से बन सकता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर आपकी स्क्रीन में दिख रहा होगा, सिद्धों की उद्धृत रचनाओं की भाषा देश भाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी है। तो यहाँ पर एक चीज़ तो आपको ध्यान रखनी है कि पुरानी हिंदी नामकरण किसने किया है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल और राहुल सांकृत्यायन। अब ये दो तो आपके ऑलरेडी निकल जाएंगे, क्योंकि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने तो सिंपली ऐसे कह दिया था कि अब इसे कोई भी पुरानी हिंदी नहीं कहता, तो हजारी प्रसाद द्विवेदी तो यहाँ पर होना ही नहीं है। एंड डॉक्टर पीतम्बर दत्त बड़थ्वाल, बड़थ्वाल भी आप निकाल दीजिए क्योंकि इन्होंने भी पुरानी हिंदी नहीं कहा। फिर बचते हैं आपके राहुल सांकृत्यायन और आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो कुछ एक प्रश्नों में आप ऐसे फंस जाते हैं तो उसमें आप एलिमिनेट कीजिए, दो में जब रहेंगे तो वहां पर आप थोड़ा बहुत चांसेस आपके तुक्का लगाने के हो जाते हैं। लेकिन ये वाली जो चीज़ कही है देखिए, देश भाषा मिश्रित अपभ्रंश या पुरानी हिंदी, ये किसने कहा था? ये कहा था आपके जो रामचंद्र शुक्ल हुए हैं उन्होंने। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो सही आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जिन्होंने क्या माना कि सिद्धों की जो उद्धृत रचनाओं की भाषा कैसी थी, देश भाषा मिश्रित अपभ्रंश या फिर पुरानी हिंदी की काव्य भाषा रही है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और भी आपको ध्यान में रखनी है कि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल रहे हैं, इन्होंने आदिकालीन सिद्ध और नाथ साहित्य को सांप्रदायिक साहित्य कहकर नकार दिया था। ये चीज़ भी आपको यहाँ पर इनसे संबंधित याद रखनी है। और इन्होंने जो ये देश भाषा शब्द लिया है, ये इन्होंने विद्यापति की प्रेरणा से लिया था। विद्यापति ने अपनी जो रचना रही है कीर्तिलता और कीर्ति पताका, जिसमें उन्होंने अवहट्ठ को देश भाषा कहा है, वहीं से प्रेरित होकर इन्होंने ये शब्द लिया है। ये प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। I hope आपको ये प्रश्न अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पर अगला जो प्रश्न रखा गया है, मन हूँ कला ससभान कला सोलह सब बनिया किस रचना की पंक्ति है। तो आदिकाल से आपको कुछ एक रचनाकार हैं, उनकी पंक्तियां जरूर पूछी जाती हैं, तो वो आपको ध्यान में रखनी है। तो ये वाली जो पंक्ति रखी गई है ये है आपका जो पृथ्वीराज रासो है, देखिए उसकी ये पंक्तियां हैं और पृथ्वीराज रासो की कुछ एक पंक्तियां आपको पूछी जा सकती हैं। इसके साथ ही साथ शब्दानुशासन हेमचंद्र की है, मतलब आपको हेमचंद्र भी पढ़ना है। देखिए मैं जो भी विकल्प आपके लिए रख रहा हूं यहाँ पर, उन विकल्पों से आपको इनडायरेक्टली मैं आपको ये बताने की कोशिश करता हूं कि आपको इन इन राइटर्स को भी ज़रूर पढ़ना है, ताकि आपको कहीं भी एक्स्ट्रा जाने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, परमाल रासो की आप सब लोग जानते हैं, बारह बरस ल कुकर जीवे अरु तेरह ल जी एस आर, ये वाली पंक्ति अक्सर पूछी जाती है, तो इसको भी आप ध्यान रखिए, है ना। जो आपके हेमचंद्र हैं उनकी पंक्तियां भी आपको आपने देखा होगा बहुत बार पूछी जाती हैं। ठीक है, तो हेमचंद्र को भी आपने आदिकाल में पंक्तियां, उनकी कुछ एक महत्वपूर्ण पंक्तियां पढ़ के जरूर जाना है। कीर्तिलता, कीर्तिलता की पंक्तियां, खासकर विद्यापति मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम जो आदिकाल से पंक्तियों की दृष्टि से पूछा ही पूछा जाता है, तो ये रहेंगे आपके विद्यापति, जिनको कीर्तिलता और विद्यापति को मैथिल कोकिल पदावली के आधार पर कहा गया है। कीर्तिलता कीर्ति पताका की जो भाषा रही वो अवट रही है, है ना, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन पंक्तियां आपको विद्यापति की कहीं से भी पूछी जा सकती हैं, उनको आप जहां कहीं से आपको मिलती हैं विद्यापति की पंक्तियां उनको पढ़ डालिए। यहाँ पर जो इसका सही आंसर था वो था आपका पृथ्वीराज रासो। चलिए I hope ये प्रश्न भी आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर, महासुखवाद का संबंध किससे है? अब पहली चीज तो ये आती है कि महासुखवाद क्या है। महासुखवाद है जो सिद्धों में आपको देखने को मिलता है। चलिए सिद्ध साहित्य इसका आंसर मैं बता दूं आपको। सिद्धों में जो महासुखवाद का मतलब है कि आनंद स्वरूप ईश्वरत्व, मतलब आनंद के जरिए ईश्वर तक पहुंचना। जैसे वो देख मानते भी हैं, जो सिद्धों में आप देखेंगे कि स्त्री संसर्ग वो जरूरी मानते हैं, जिसको हम महामुद्रा भी उन्होंने माना था। ठीक है, तो ईश्वर तक पहुंचने के लिए वो भोग विलासता का सहारा लेते हैं कि जिस तरीके का जो सहज जीवन चल रहा है, मतलब सहजता के साथ जो भी चीज़ें हो रही हैं वैसे चलने दीजिए, है ना। और इसके चलते उनमें जो आप देखेंगे कि महासुखवाद के चलते उसमें पंचमकार की जो प्रवृत्ति आ गई थी, है ना। और ये प्रश्न भी कई बार पूछा जा सकता है कि पंचमकार का संबंध किससे है। पंचमकार क्या क्या है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर नहीं मालूम तो वो भी हमें बता सकते हैं आपकी, हमें नहीं मालूम है। अगर मालूम है तो अच्छी बात है, आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। तो महासुखवाद I hope कि आप समझ गए होंगे कि क्या है महासुखवाद, और इसी महासुखवाद के प्रतिवाद में बाद में फिर आपका नाथ संप्रदाय निकला था। ठीक है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। चलिए अगला प्रश्न पढ़ते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर, शुक्ल के अनुसार देशभाषा काव्य के अंतर्गत कौन सी रचनाएं आती हैं? तो आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो आपके हिंदी साहित्य का आदिकाल है उसको उन्होंने दो भागों में विभाजित किया है। अब कौन कौन से दो भाग हैं वो भी आपको ध्यान में रखने हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है देखना ये वाला प्रश्न कि शुक्ल के अनुसार देशभाषा काव्य, तो एक है देशभाषा काव्य, दूसरा रहा उनका जो अपभ्रंश काव्य जिसको आप कह सकते हैं, उसके अंतर्गत इन्होंने कौन कौन सी चीज़ें रखी है या कौन कौन सी रचनाएं रखी हैं। तो एक प्रश्न तो आपको इससे पहले एक और भी बनता है कि इन्होंने आदिकाल के अंतर्गत कितने कवियों को स्थान दिया है, तो ये वाला प्रश्न भी आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है, यहाँ से भी आपको पूछा जाता है। तो देखिए इन्होंने जो आपका आदिकाल में कितने कवि रखे थे, ये रखे थे इन्होंने लगभग बारह कवि। ये प्रश्न आपके लिए आता ही आता है देखना, इसको आपने ध्यान में रखना है कि कितने कवियों को किस रचनाकार ने स्थान दिया है। तो यहाँ पर जो रचनाकार रखे इन्होंने बारह कवियों को स्थान दिया है। यहाँ पर पूछा गया है कि शुक्ल के अनुसार देशभाषा काव्य के अंतर्गत कौन सी रचना नहीं आती है। तो दो तरीके से इन्होंने आपका विभाजन किया है इन कवियों का, एक है अपभ्रंश काव्य, दूसरा है देशी भाषा काव्य। अपभ्रंश काव्य के अंतर्गत सिर्फ चार कवि आते हैं या चार रचनाएं आती हैं, विजयपाल रासो, हमीर रासो, कीर्तिलता, कीर्ति पताका। तो इस आधार पर यहाँ पर हमीर रासो क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। जबकि जो तीन रचनाएं आपकी चार तीन बचती हैं अन्य, ये किसके अंतर्गत आएंगी, देशी भाषा काव्य के अंतर्गत आएंगी। तो यहाँ पर ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि दो भागों में विभाजित किया, अपभ्रंश काव्य, देशभाषा काव्य। इसके अलावा और क्या किया इन्होंने, साथ ही साथ बारह रचनाएं इसमें शामिल रखी हैं। इसके अलावा इन्होंने कुछ भी औरों को शामिल नहीं किया है। बाकियों ने किन किन ने कितने कितने रखे हैं, चाहे आपका मिश्र बंधु हो, चाहे आपका ग्रियर्सन हो, या फिर आपके जॉर्ज ग्रियर्सन हो, शिव सिंह सेंगर हो, उनको भी आप बता सकते हैं कि उन्होंने कितने कितने कवियों को शामिल किया है आदिकाल के अंतर्गत। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर असंगत कथन आपने बताना था। अपभ्रंश का पाणिनि पीशेल को कहा जाता है, सही बात है। अपभ्रंश में चौपाई पंद्रह मात्राओं का छंद है, बिल्कुल सही है। अपभ्रंश का लोकप्रिय छंद चौपाई है, तो ये बात गलत है। इसका जो लोकप्रिय छंद है वो है दोहा या फिर दूहा, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। सुनीति कुमार चटर्जी ने अपभ्रंश को देशभाषा माना है, बहुत ही सही बात है ये भी कि इन्होंने क्या माना है, सुनीति कुमार चटर्जी ने अपभ्रंश को देशभाषा माना है। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है देखना। इसके अलावा देशभाषा किस किसने माना इसको, डॉक्टर भंडारकर हुए, पीशेल हुए, ग्रियर्सन इत्यादि, इन सब ने इसको क्या माना कि ये देशभाषा है। जबकि देशभाषा नहीं मानने वाले हैं इसमें आपके जो याकोबी हैं, उन्होंने इसको देशभाषा नहीं माना है। याकोबी और एक और नाम आपके आता है कीथ, है ना। इन दो राइटर्स ने क्या माना कि जो अपभ्रंश है ये देशभाषा इन इनको इसने नहीं माना था। ये भी आपको हो सकता है पूछा जाए। तो इस तरीके के प्रश्न हालांकि पीजीटी में आपको कम मिलेंगे, लेकिन फिर भी आप देखेंगे कि यूजीसी नेट की तरीके की तरह लेवल रखा जाता है, तो आप इसको भी याद रख लीजिए। चलिए ये प्रश्न भी आई होप आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार सही क्रम क्या है। तो देखिए हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार क्रम रखा गया है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। सबसे पहले यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने रखा था सरप्पा को आठवीं शती, गोरक्षपा लगभग नौ सौ के आसपास या नौवीं शती के आसपास। पुष्पदंत को भी इन्होंने उसी शती का माना, लेकिन क्रम पहले गोरखनाथ का रखा, बाद में इन्होंने पुष्पदंत को इसमें रखा है और लास्ट में इसमें आ जाएंगे चंदबरदाई। तो ये रहा हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार इनका सही क्रम। बाकी आपको अपनी बुक से अगर हजारी प्रसाद द्विवेदी नहीं पूछा गया है तो इनका क्रम क्या होगा वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है देखिए यहाँ पर यह है, डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार हिंदी साहित्य के लिए स्थायी प्रेरणा का कार्य किस रचना ने किया है? तो डॉक्टर नगेंद्र हिंदी साहित्य का जो इतिहास इन्होंने लिखा नहीं है, संपादित किया है लाला हरदयाल के साथ। ये प्रश्न भी कई बार पूछा जाता है, इसको भी ध्यान रखना है। उसमें इन्होंने क्या माना कि जो संदेश रासक एक रचना रही है अब्दुल रहमान की या अधमान की, इसमें इन्होंने क्या किया माना कि ये एक तो पहला धर्मेतर रास ग्रंथ है और इसने ही स्थायी प्रेरणा का काम किया हिंदी साहित्य के लिए। ये बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको भी आप याद रखिए, है ना, इंपॉर्टेंट है देखना। खालिक बारी अमीर खुसरो की रही एंड शब्दानुशासी हैं, शब्दानुशासन हेमचंद्र की, भविष्य कहा आप सब लोग जानते हैं, धनपाल की रचना मानी जाती है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, संदेश रासक होगा, जिससे हिंदी साहित्य के लिए स्थायी प्रेरणा मिली। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं आगे, फिर देखते हैं अगला प्रश्न। यहाँ पर रखा गया है प्रबंध चिंतामणि किसकी कृति है? तो सिंपल कृतियों वाले प्रश्न तो बहुत ही आसान प्रश्न होते हैं, खासकर आदिकाल से संबंधित। बस आपको कुछ एक रचनाकारी हैं उनकी ही रचनाएं याद रखनी है, एक्स्ट्रा यहाँ पर आपको कोई भी नाम नहीं रखने हैं। तो यहाँ पर यह है प्रबंध चिंतामणि जैनाचार्य मेरु तुंग की, सोमप्रभ सूरी की कुमारपाल प्रतिबोध है, जिनधाम की कौन सी है ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए, जिनदत्त की कौन सी है ये आप कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए फिलहाल है ना, तो इसका आंसर आपको पता होना चाहिए, बहुत ही सिंपल रचनाएं हैं ये। चलिए नेक्स्ट है, कणप्पा के अधिकांश ग्रंथ किस विषय के हैं? तो कणप्पा हम सब लोग जानते हैं कि कणप्पा रहे आपके सिद्धों में सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे। इन्हीं इसके लिए इन्होंने क्या कहा गया कि ये कवित्व और पांडित्य में बेजोड़ थे, जो महापंडित राहुल सांकृत्यायन ने इनके संबंध में कहा था। तो इस आधार पर हम कहेंगे कि ज्योतिष विषयों पर इन्होंने नहीं लिखा, दार्शनिक विषयों पर इन्होंने सबसे ज़्यादा लिखा है। ठीक है, तो ये चीज़ भी ध्यान रखना है आपको, कणप्पा के अधिकांश ग्रंथ किस पे हैं, दार्शनिक विषयों पे रहे हैं, है ना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, और सबसे ज़्यादा ये शिक्षित या यूँ कहें कि कवित्व और पांडित्य में बेजोड़ कणप्पा को ही <clears throat> माना जाता है। तो ये चीज़ आप इनके संदर्भ में याद रख लीजिए। फिर अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न जो रखा गया है देखिए, प्रश्न संख्या पंद्रह, होली आदि के अवसर पर गाए जाने वाले गीतों को आदिकालीन साहित्य में क्या नाम दिया गया है? यहाँ पर आपने एक्साइटमेंट में गलत नहीं करना है, इसका आंसर जो होगा वो होगा फागु काव्य, होली इत्यादि के अवसर पर जो गाए जाने वाले रहता है। ठीक है, ये आप ध्यान रखिए। एंड इसके साथ साथ <clears throat> <coughs> आला जो है, आला वर्षा ऋतु में गाया जाता है। रास जो रहा आपका, रास जो आपके जैन साहित्य के अंतर्गत आने वाला एक शब्द है, रास साहित्य और रासो साहित्य दो अलग अलग चीज़ें हैं। इसी रास से बाद में मानते हैं कि रासो साहित्य धीरे धीरे निकला। तो ठीक है, यहाँ पर आपको इस प्रश्न का उत्तर क्या रखना है याद, फागु काव्य आला जो है वर्षा ऋतु में गाया जाता है और ये भी आपका एक लोकगीत ही माना जाता है आदिकाल के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, देखिए रासो शब्द की उत्पत्ति रसायन से किसने मानी है? तो इस प्रश्न का उत्तर भी आपको मालूम होना चाहिए। जो आपका आदिकाल है, देखिए यहाँ से खासकर रासो साहित्य से भी आपको प्रश्न पूछे जाते हैं, तो ये चीज़ भी आपको थोड़ी थोड़ी ध्यान रखनी है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, रामचंद्र शुक्ल ने माना था रसायन से इसकी उत्पत्ति। हजारी प्रसाद द्विवेदी, इन्होंने क्या माना, इन्होंने इसको उपरूपक या जो रासक है उससे इसका उत्पत्ति मानी है। ये चीज़ भी आपको पूछी जा सकती है, तो थोड़ा सा आप इसको भी पढ़ के जाइए। इसके अलावा जो अन्य नाम हैं, जैसे आपका यहाँ पर गारसा तासी है, गारसा तासी ने भी माना है कि इसकी उत्पत्ति कैसे हुई है। एंड जो आपके इसके अलावा और नाम हैं, देखिए हर हजारी प्रसाद द्विवेदी, जो द्विवेदी के अलावा हर प्रसाद शास्त्री, गारसा तासी राजसूय से मानते हैं और हर प्रसाद शास्त्री जो है राज यश से मानते हैं। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान में रखनी है कि किसने किससे माना इसकी उत्पत्ति हुई है, है ना। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, इसको आप थोड़ा सा याद रख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न है, रासो शब्द का जो प्राचीनतम प्रयोग है, रासो नहीं रास, रास शब्द का प्राचीनतम प्रयोग कहाँ पर मिलता है? तो रास का मतलब हम सब लोग जानते हैं क्रीड़ा। ये भी आपको कई बार पूछा जाता है कि इसका अर्थ क्या है, क्रीड़ा है। और ये श्रीमद् भागवत में हमें सबसे पहले श्री कृष्ण की रासलीलाओं के लिए मिलता है ये शब्द, और आधुनिक समय में हम उसी रासलीला के लिए ही रास शब्द का इस्तेमाल करते हैं। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि ये रास शब्द का प्राचीनतम प्रयोग कहाँ पर है, श्रीमद् भागवत में हो जाएगा। आई होप कि आपको ये प्रश्न भी क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर जो अगला प्रश्न है, देखिए हिंदी काव्यधारा में कितने सिद्धों की रचना प्रकाशित हुई है। पहले पहल तो बात आती है कि हिंदी काव्यधारा 1944 इसका रचना वर्ष है और किसकी है ये, महापंडित राहुल सांकृत्यायन की। ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ये साहित्य इतिहास ग्रंथ इनका रहा है राहुल सांकृत्यायन का, और इसमें इन्होंने 18 सिद्धों की रचनाओं को प्रकाशित किया है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको भी आप ध्यान में रख लीजिए कि कितने सिद्धों को इसमें रखा गया है, 18। अगला प्रश्न देखते हैं, सुमेलित कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर लिखा गया है राहुल चंपू काव्य है, ठीक है। उक्ति व्यक्ति प्रकरण ज्योतिष ग्रंथ नहीं है, ये आपका व्याकरणिक ग्रंथ है। ये चीज आपने ध्यान रखनी है, व्याकरणिक ग्रंथ है आपका उक्ति व्यक्ति प्रकरण। और वर्ण रत्नाकर का ढांचा जो विश्वकोशात्मक है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो राइट आंसर होगा विकल्प नंबर दो। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पर जो अगला प्रश्न है, पिया को जो मैं न देखूं तो कैसे काटूं अंधेरी रतियां। मतलब एक ही चीज है जी, हाल मिसकी मकुन तगाफुल दुराए नैना बनाए बतियां, है ना। ये वाली जो पंक्ति है बहुत ही महत्वपूर्ण पंक्ति है, अमीर खुसरो की गजल है इनकी, और उसकी ये पंक्ति रखी गई है, ठीक है।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पंक्तियाँ हैं, देखना आपने इसको भी, है ना। अमीर खुसरो, इनकी पंक्तियाँ पूछी जाती है, ये आपको याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर देखिए, नाथपंथ का जन्म किसके मेल से हुआ है? तो नाथपंथी कैसे रहे? पहले तो आपके सिद्ध थे वो, तो सिद्ध कहाँ से निकले? सिद्ध निकले आपके वज्रयान शाखा से, लेकिन ये वैष्णव नहीं थे। देखिए एक चीज़ ठीक है, दूसरी गलत है। सहजयान पहली गलत है और दूसरी भी गलत है। महायान ठीक है और आपका जो शैव साधक है दोनों ही ठीक है, है ना। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि नाथपंथ का जन्म किसके मेल से हुआ, महायान और शैव साधक ये रहे हैं। महायान मतलब सिद्धों से ही ये निकले एंड और आपका शैव थे ये, है ना, वैराग्य थे, अवधूत मत इनका रहा, मतलब ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है। वैरागी थे, योगी थे, कनफटा योगी भी इनको कहा जाता है। सादा जीवन जीने की ये देते थे, गृहस्थ का इन्होंने अनादर किया था एंड गुरु की महिमा का प्रतिपादन इन्होंने किया है। ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर देखिए, नाथमत के सिद्धों की प्राचीनतम सूची किस ग्रंथ में मिलती है? नाथपंथ के जो सिद्ध रहे हैं इनकी सूची किस ग्रंथ में मिलती है? तो ये मिलती है वर्ण रत्नाकर में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपका वर्ण रत्नाकर, ज्योतिरीश्वर ठाकुर की रचना, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, इसको भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला प्रश्न क्या होगा। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर ये रखा गया है, डिंगल भाषा का संबंध किस साहित्य से रहा? तो डिंगल भाषा का जो संबंध रहा है ये रहा है राजस्थानी साहित्य से ही। आप देखेंगे कि राजस्थानी मिश्रित जो ब्रज है वो डिंगल है, या राजस्थानी अपभ्रंश जो है वो क्या है, पिंगल है। कुछ इस तरीके से आपको ध्यान में रखना है, डिंगल पिंगल से क्या मतलब है, है ना। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हरियाणवी जिसको हम बांगरू भी कहते हैं, हरियाणवी बोली को, है ना। हालांकि ये हम पहले वाले लेक्चर्स में देखते हैं आपका जो भाषा वाला पोर्शन है वहाँ पर, ठीक है। मैथिली साहित्य की सबसे पहली रचना कौन सी है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, अक्सर ये प्रश्न पूछा जाता रहता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। अगला जो प्रश्न है यहाँ पर, शुक्ल के अनुसार अपने समय के नामी कवि कौन हैं? तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये वाला भी, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि अपने समय के नामी कवि शुक्ल ने किसको माना है। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अमीर खुसरो। तो खुसरो को माना इन्होंने अपने समय के नामी कवि। और संपूर्ण कथन इनका क्या है कि एक फारसी, ये फारसी के अच्छे ग्रंथकार एंड साथ ही साथ अपने समय के नामी कवि रहे। कुछ इस तरीके का पूरा का पूरा कथन है, ये भी आपको ध्यान रखना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। और शुक्ल के जो कथन है अन्य अलग अलग जो महत्वपूर्ण राइटर रहे हैं उनके बारे में इन्होंने जो जो चीज़ें कही हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं वो प्रश्न, इसलिए आप इस तरीके के प्रश्नों को ज़रूर देखिए, है ना। तो शुक्ल ने विद्यापति के लिए भी कहा है कि आध्यात्मिक रंग के चश्मे आजकल सस्ते हो गए हैं। जिस तरीके से जयदेव के गीत गोविंद को जो है आध्यात्मिकता का रंग चढ़ाकर उसको क्या कहा गया है कि भाई ये आध्यात्मिक भक्ति की रचना है, इसी तरीके से इनकी जो पदावली है उसके लिए भी कहा गया था, है ना। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। और चंद बरदाई को तो आप जानते हैं कि इन्होंने इसको हिंदी का प्रथम महाकवि माना है शुक्ल ने, और पृथ्वीराज रासो को उन्होंने प्रथम महाकाव्य की संज्ञा दी है। हालांकि उन्होंने उसको अप्रमाणिक भी माना है, ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। तो चलिए आज का आखिरी प्रश्न देखते हैं। आज का जो आखिरी प्रश्न है यहाँ पर ये है आपका कौन सा प्रश्न है, देखिए, ग्रियर्सन के अनुसार विद्यापति क्या हैं? तो यहाँ पर बहुत अभी मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बात यही बताई कि श्रृंगारी कवि उन्होंने इसको माना है। तो इसको याद रखने की बहुत ही सिंपल ट्रिक है दोस्तों कि विद्यापति को अलग अलग विद्वानों ने कुछ रहस्यवादी मानते हैं, कुछ जो है इसको भक्त कवि मानते हैं, और कुछ जो है इसको सिर्फ और सिर्फ क्या रहस्यवादी हो गया, श्रृंगारी हो गया या भक्त कवि, तीनों तरीक़ों से मतलब अलग अलग विद्वानों ने इसको माना है। तो ये चीज़ें अगर आपको और ज़्यादा विस्तार से जाननी है तो आप हमारी लाइव क्लासेस ले सकते हैं। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो I hope कि आप इन 25 प्रश्नों से बहुत कुछ सीखे होंगे और आपने कुछ नई चीज़ें आज ज़रूर इस वीडियो से सीखी होंगी। अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए, और अगर आप नए हैं हमारे चैनल में तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, इस तरीके का कंटेंट आपको मिलता रहेगा। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप सब लोग देखते रहिए Hindi sahitya warta और मुस्कुराते रहिए। Bye bye, have a good day.